शरत पूर्णिमा ये त्युहार हिंदू धर्म में खास महत्वु रखता है शरत पूर्णिमा की रात में लोग अपने घरों की छट पर खीर बना कर रखते हैं क्यूंकि ऐसा माना जाता है कि इस रात चंद्रमा से अमृत की बढ़सात होती है आज पूरे देश में इस त्यु को सूरदेव कन्या राशी से निकल कर तुला राशी में प्रवेश करेंगी सूरदेव का ये राशी परिवर्तन सभी 12 राशी उपर अपना असर डालने वाला है आईए इस वीडियो में जानते हैं कि वो कौन सी 5 राशिया है जिनके लिए सूरदेव का राशी परिवर्तन रहने वाला है सूरदेव के राशी परिवर्तन से कुछ राशीयों के ज्रातकों की किस्मत बदलने के आसार है इसी कड़ी में लोकली टीन ने आयोध्या के जोतिशी पंडित कलकी राम से बात की उल्हों ने बताया कि ये बदलाव खास तौर पर 5 राशियों के लिए शुब रहने वाला है आईए वो कौन सी राशी है इस बारे में जानते हैं उसे प्रसाद रूम बढ़ाता है अबकी जो चंडर्मा और गरंशतों की चाल है उसमें मेश, कन्या, मिथोन, कुम्ब, तुला ये पाँच राशियां यसी हैं जिनके भाग चमक जाएंगी मेश राशी, लंबे समय से रुका हुआ धन वापिस मिलेगा, समाज में मान सम्मान भड़ेगा, व्यापार में फाइदा होगा, परिवार में खुशाली और सुक सौभाग्य रहेगा, संतान उत्पत्ती के योग बन सकते हैं कन्या राशी, अचानक धन का लाब होगा, आपके फैसली फाइदेबन साबित होगे, नौकरी या व्यापार में प्रगदी की संभावना है, आर्थिक स्तिती में सुधार आएगा, मिथुन राशी, सफलता की नई उचाया हासिल होगी, रुका वुआ धन लोटेगा, व्या वियापार में बड़ी डील हो सकती है, स्वास्ते संभंधी समस्याएं दूर हो सकती है, कुम्भ राशी, स्वास्ते संभंधी परेश्वानिया दूर होगी, महनत का पूरा फ्ल मिलेगा, शादी के योग बनेंगे, धर्मिक कार्यों में रुची बढ़ेगी, विदेश व्य पूर्णिमा का पर्व ना केवल धार्मिक आस्था का प्रतीक है बलकि सूरदेव के राशी परिवर्तन से ये समय खास रहने वाला है तो ऐसे में इस बार खीर बना कर छट पर जरूर रखे जिससे सूरदेव की क्रिपा भी आप पर बनी रही आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहे लोकली टी